क्या आपकी समस्याएँ इनकी परेशानियों से बड़ी है? जिनमें है थॉमस अल्वा एडिसन, जिन्होंने बल्ब का आविष्कार किया। एक पत्रकार ने पूछा कि आपने इतनी बार असफल प्रयोग करके देखा, आपने हार नहीं मानी, तो उन्होंने जवाब दिया कि मैंने नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बार ऐसे प्रयोग किए जिनसे मुझे पता चला कि इससे बल्ब नहीं बनाया जा सकता, और मैंने दस हज़ारवीं बार वो सफल प्रयोग कर लिया जिससे मैंने बल्ब बना दिया। तो ये थे थॉमस अल्वा एडिसन, जिन्होंने बल्ब का आविष्कार किया। उन्होंने इतने कठिन परिश्रम के पश्चात सफलता हासिल की। इसी में अल्बर्ट आइंस्टीन, जिन्हें बचपन में मंदबुद्धि बालक कहा गया और उन्हें कॉलेज से भी निकाल दिया गया, और आगे चलकर वही मंदबुद्धि बालक सबसे इंटेलिजेंट व्यक्ति के रूप में आया और उसने पूरी साइंस ही बदल दी। E equal to M C square एक ऐसा फॉर्मूला दिया जिसके बिना साइंस अधूरी सी लगती है। इसी सूची में हमारे आगे है स्टीव जॉब्स, जो एप्पल के फाउंडर है। उन्हें बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ा। वो कॉलेज ड्रॉप आउट रहे, उसके बाद उन्होंने हार नहीं मानी और लगातार प्रैक्टिस करते गए। उसके बाद उनके कलीग ने भी उन्हें निकाल दिया, लेकिन फिर उन्होंने एप्पल में कीर्तिमान स्थापित किया। और इसी में है Gautam Adani. Gautam Adani भी कॉलेज ड्रॉप आउट रहे हैं और उन्हें 1978 गुजरात यूनिवर्सिटी से ड्रॉप आउट कर दिया गया। उसके बाद वो अलग अलग जगह बिजनेस करने के लिए गए और उन्होंने छोटी मोटी जॉब्स की। उसके बाद उन्होंने वह एम्पायर खड़ा किया जिसमें Adani enterprises, Adani power, Adani green, Adani ports ports, Adani transmission, Adani total gas, Wilmar जैसे बहुत से इन्होंने अपने बिजनेस में ऐड करते गए। तो ये थे Gautam Adani. और इसी सूची में है Ratan Tata, जिन्होंने अपनी पैसेंजर कार 1999 में फोर्ड को सेल करने के लिए, डील करने के लिए गए थे, लेकिन उस वक्त जो बिल फोर्ड है उन्होंने यह कहते हुए मना कर दिया कि हम आपके ऊपर उपकार कर रहे हैं आपकी कंपनी खरीद कर। तो उन्हें बहुत बुरा लगा और वो इंडिया लौटे और उन्होंने अथक परिश्रम किया। और एक दिन वो आया जब जो फोर्ड की लैंड रोवर और जैगुआर बहुत ही घाटे में चल रही थी और उनको कोई ख़रीदार नहीं मिल रहा था, तब टाटा ने वो डील पूरी की और उन्होंने जो फोर्ड की दो बड़ी गाड़ियाँ लैंड रोवर और जैगुआर उनको एक्वायर किया। और तब बिल फोर्ड ने कहा था कि आज आपने हमारे ऊपर उपकार किया है। तो ये थी ऐसी कहानियाँ जो कि अंदर से मजबूत करने वाली होती है। समय किसी का भी इंतज़ार नहीं करता, तो समय के साथ बदलिए। आपकी समस्याएं बहुत बड़ी नहीं है। जैसे बुरा समय आता है या अपन बना लेते हैं, फिर एक वापस नया दौर आता है, तो वक्त बदलता है, ज़रूर बदलता है। आप भी अथक परिश्रम करें और नए साल से ये प्रण करें कि हम हमारे लक्ष्य के प्रति पूर्णतः समर्पित रहेंगे और लक्ष्य को प्राप्त किए बिना नहीं रुकेंगे। तो इसी के साथ आप सभी को happy new year and Best of luck about your target journey. यदि वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks a lot.